तो हेलो हाई आम अनौल श्रिवास्तो है राम राम कैसे हो सारे उमीद है सब बढ़िया होगे और यह सबसे पहले तो आप यह जो बिग डैड़ी है ठीक सही में वैसे बिग डैड़ी है और दूसरी चीज यह बता आप सबसे पहले कौन सा वेरियंट है यह इत्यली समझ में न आज की इस वीडियो में हम जो है इसका एक आपको वाकराउंड देते हैं फीचर्स के बारे में बताते हैं और जैसे कि जो यह प्राइस है लगभग इसमें आपका सफारी का भी ठीक ठाक वेरियंट आ जाते हैं अब जो नहीं वाली सफारी आई है वो भी ठीक और आपकी एक्सीवी 700 भी आ जाती है तो वो भी हो जाता है तो उनसे थोड़ा सा रिल थैसेच का लुक नहीं पसंद आता है रए llevी सेवनंड़ी का पशंद आता है और अपना एकषिवेयंट का पसंद आता है तो लुक्स तो सबके परस्नल उस पे मैटर करते हैं इसक कि अगर मभात करें पीछे से देखनें वे बहुती है बलकी लेगती है आगे से भी देखन लो टॉप मॉडल लो उससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि यहां पे आपको वेरियंट कहीं भी लिखा हुआ नहीं मिलेगा तो आप अपने एसाप से कस्टमाइज करा लो तो वह आपके ऊपर है ठीक कैसे कस्टमाइज कराते हो यहां पे आपको LED टेल लैंप्स मिल जाते हैं और बंद होएंगे तो ये चीज आपके महिंद्रा में XCV 700 में भी आ जाती है इसमें भी आ जाती है तो यह चीज जो है अच्छी है यह फीचर अच्छा है अब अगर हम बात करते है सफारी में तो सफारी जो अभी नई वाली आ रही है वो भी 7 सीटर है मैं हैरियर को इसलिए म यह पर कर रहे हैं तो सफारी में आपको जित्ता मुलता है वह आपको ना तो इसमें मिलता है ना ही एक्सथी 100 में मिलता है तो दोनों में studio पीछे का इसंपेस है वह आप इन तीनों में Safari का थोड़ा ज्यादा है क्या वो चोरी है क्योंकि वह चौड़ी है नम्बी है हल्की सी उसमें पीछे का मतलब फ़र आगयु आपको गाली है रारा वा को हो इस ही दो उससे सेे को बाकि मीड़ल जाती है क्या सेवस्वान हूं पर रख सकते हो उसके अलावा मतलब ज्यादा कुछ सामान यहां पर रख नहीं सकते हैं आपको यह वाली सीट जो है ग्राउंड करेंस देख सकते हो अच्छी गासी क्योंकि SUV है तो SUV वाला फील के लिए आपको अच्छी गासी ऊची भी दी गई है और यहां पर आपको फ्रंट लुक से भी अच्छी देखने में लगती है जो इसकॉर्पियो का जो एक मतलब जो डिजाइन लेंगवेज है वह इसकॉर्प के लिए तो जो जो है यहां पर कलासिक आती है वह उसका लगी रुत्वा जैसे वहां पर अगया यही लिग Eğer गाड़ी लग इसकॉर्पिय जादा विकर रही है XCV700 के मुकाबले क्योंकि यहां पे आपको 4WD का option मिलना है XCV700 में AllWheel Drive आता है तो AllWheel Drive, 4Wheel Drive में बहुत अंतर है Safari में, Safari और Harrier जो है उसकी sales भी इसी की वज़े से डाउन होई है क्योंकि यहां पे आपको 4x4 मिल जाता है अगर आप 25-30,000,000 रुपए खर्च कर रहे हो तो अगर उसमें आपको अच्छा option 4Wheel Drive का option मिल जाता है तो आप अब्वेसी बात है वही लोगे तो वही चीज महिंद्रा ने इसके साथ में भी की है Safari, Tata यह सब 4x4 दे नहीं रहे हैं यह 4x4 दे रहे हैं तो इसलिए यहां पे आपको मिल जाता है खर यह 4x4 वाला वेरियंट नहीं है यह नॉर्मल 4x2 वाला वेरियंट है ठीक, Alloy Wheels की बात करते हैं यह तो अलग से लगवाए हैं पीछे disc brakes, आगे disc brakes तो breaking आपको अच्छे मिल जाती है हाँ, हलका सा body roll आपको इसमें feel होगा ठीक है, body roll आपको इसमें feel होगा तो वो चीज है बाकी ORVM की बात करते हैं यहां पे जो है आपको turn indicators मिल जाते हैं बढ़या जो कि देखने में ठीक लगते हैं और अगर हम इसको unlock करते हैं तो भी ऐसी रहेंगे मलब automating नहीं है अंदर से आप फोल्ड ओल्ड से यह सब कर सकते हो मलब remote से नहीं fold होंगे आपको अंदर से fold करना है वह आप अंदर से fold करके electronically वह आप इसमें काम कर सकते हो अब front से आ जाते हैं तो अब देखो जैसे side right से यह सब जो है आपने देख लिया साइज में बड़ी है size में बिल्कुल मनलब जैसे फॉर्जूनर को comparison में मनलब यह नहीं निकाली एक हैर है नहीं वह फॉर्जूनर अलग चीज़ है यह अलग चीज़ है इसमें four by four आपको मिल जाता है पावर्फुल डीजल इंजन मिल जाता है पावर्फुल पेट्रोल इंजन मिल जाता है पेट्रोल इंजन दोसो बेस पी निकालता है यह लगबग 170 पी निकालता है बाकि यहां पर आपको LED टेल लैंप्स मिल जाते हैं यहां पर प्रोजेक्टर आपको दे दिया गया है Z8 है यह एल नहीं है तो यहां पर आपको एक ऐसे मिलता है और एक ऐसे मिलता है ठीक तो यह चीज अनीचे DRS मिल जाते हैं वहां पर भी प्रोजेक्टर दिया गया है LED में तो इसकी जो है अगर हम अनलॉक करते हैं तो यह पूरा जलेगा फिर जो है ब्लिंक करके तब बंद हो आपको दिया जाता है एडा इसे में वैसे भी नहीं आता है front camera भी नहीं आता है ठीक इसमें Z8 में से जितना रहर रखने की कोशिश की गई है इसको ना ज्यादा features कम भी नहीं ज्यादा भी नहीं नॉर्मल जैसे जो फीचर आपको दिये जाते हैं, हर गाड़े में वही आपको यहां पर दिये जाते हैं, अब हम अंदर से बात करते हैं, तो अंदर से जो है, इसमें आपको बहुत ही बढ़िया कह सकते हो, वो सबका अपना personal perspective है, क्या है, ठिक, तो अंदर से भी luxury तो मिल जाती है अब यहाँ देख लो तो brown और dual tone में interior है बाकी यहाँ पे आपको seats देख सकते हो तो 60-40 split seats है और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे यह खेर आगे पीछे नहीं हो सकती है यह थोड़ा सा इसका drawback है तिक कि आगे पीछे नहीं हो सकती है कम से कम आगे पीछे होना चाह सफारी में क्या है सफारी में आपको यह सीट आप आगे कर सकते हो पीछे कर सकते हो अपने हिसाब से अच्छा है इसको अगर आप पूरी आगे भी कर दोगे सफारी में तो भी आप आराम से बैठ जाओंगे पीछे अपना आराम से लोग बढ़ जाएंगे यह चीज है वहा प्रैक्टिकालिटी के हिसाब से अगर बात की जाए तो वह सब का अपना अलग अलग है अगर आपको 4x4 चाहिए और थोड़ा सा से अजीज़ की यहां से यहां से स्पीकर साथ आवाज बढ़ी हा आती है और मतलब यहां पर इस्पीकर मामले में बहुत ही अच्छा किया गया है यहां की बाते हैं तो यह आपको जो है height adjustable मिल जाती है लेकिन manual करना पड़ता है तो वो चीज है अपने हिसाब से आप अपना seat adjust करो आराम से manual करना है यहाँ पर engine start shop AC के events यह सारी चीज़ें cruise control और infotainment के control अधर मिल जाते है instrument cluster मिल जाता है instrument cluster care इसमें चाबी तो वो आली भी आती है लेकिन कहीं लगाने की ज़रूरत है नहीं अपना ऐसी बंद रखो यहाँ पर जो है बस इसको button दबाएंगे तो यह जो है instrument cluster देख सकते हो digital instrument cluster आता है इधर टेको मीटर इधर स्पीडो मीटर बीच में M.I.D. जहाँ पर बाकी सारी चीज़ें details आपको trip A, trip B, average क्या है यह सारी चीज़ें आपको बीच में दिखाता है ठीक? यह चीज़े steering की बात करते हैं तो उपर नीचे आप कर सकते हो आराम से कोई दिक्कत नहीं है steering इसका light बहुत है तो जो शहर में जैसे चला रहे हो यह चीज एक्सवी 700 में भी है महिंद्रा की लगबग हर गाड़ी में Scorpio का मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने क्लासी कभी तक चलाई नहीं है और वो चीज़ अलग है ठीक है बाकी जो है अगर हम बात करते हैं यहाँ पर यह देखो यह कुछ ऐसा इसका infotainment system है यहाँ पर touch response इसका बहुत अच्छा है android auto apple car पर दोनों आता है यहाँ पर screen देख सकते हो camera की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो camera के लिए मुझे जो है यहाँ पर इसको ऐसे reverse करेंगे तो जो है यह camera देख सकते हो quality ठीक है decent है ठीक और यहाँ पर अगर यह दो को यह पूरा wide angle हो गया यह ऐसा normal हो गया यह इधर का यह इधर का back करो और back करो तो यहाँ पर यह ऐसे आ जागा ठीक मतलब यह चीज जो है आपको इसमें मिल जाती है यह इधर side का हो गया यह इधर गाड़ी है यहाँ पर यह चीज बीच में जब मैंने पहले वीडियो बनाई ती उसमें यह चीज नहीं थी आप जो है इसमें वह चीज कर दिये तो यह चीज अच्छी लगी ठीक यहाँ पर इसके कंट्रोल सुने जाते है आटमेटिक एसी डूल जोन एसी आता है यहाँ पर यह चीज भी अच्छी है एक तरीके से टॉप से थोड़ जस्ट नीचे वाला है जैड़ेट है जैड़ेट एल नहीं है तो यहाँ पर वह साही चीज है यह कंट्रोल्स इधर आपको पैसेंजर एयर बैग अगर ऑन है तो आफ है तो यह चीज आपको यहाँ पर मिल जाती है यह एक्स्ट्रा जोड़ा गया है यहाँ पर पहले नहीं आता था यह चीज तो यह इन्होंने अब वाले मॉडल्स में यह सब चीज़ें जोड़ दी है यह यह बी यूएसबी का है ट्राइव मोड यहाँ से ट्रैक्शन आफ लिए संट कंड्रोल आइडल शाव श्रॉप एस तो यह यहाँ पर मिल जाती है शिक्स स्पीड मैनुल ट्रांस्मिशन गेर वॉक्स आटमेटिक भी आता है मैनुल भी आता है सारी चीज आती तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो ऑटमेटिक में एक खासियत है उसमे यहाँ पर प्लास्टिक है यहाँ पर सॉफ्ट टच दिया गया है इस जगह पर आमरेश्ट देख सकते हो इतना बड़ा आमरेश्ट है खोलो इसको अंदर भी इस पेस बड़े आराम से बॉटल ओल्डर कप होल्डर यहाँ पर मिलता है वो पूरा इन्होंने यूटिलाइस क अब में चीज आप लोग सोच रहोगे या संरूफ नहीं दिखाए संरूफ क्या ही दिखाए इतनी धूफ है तुम खुद बंद रखो तुम खुद इच्छा नहीं होगी कि इसको हम खोल के चले इतनी गर्मी फेकर सूरत दादा मजा आ जाएगी आपको हाँ धूप में चल खोल लो तो अलग बात है वैसे यूपी में इसका कोई यूज नहीं दे दिया है ठीक है फीचर है संरूफ है आप पहाड़ पर जाओ वहाँ पर जो है आपको बढ़िया इसका फील मिलेगा तो यह चीज थी स्कॉर्पियो एट गाड़ी के बारे में यह पूरी जानकारी थ भूते हैं तो लगभग 23 के आसपास यह पढ़ जाती है अगर आप जैडेट लोग तो वह थोड़ा सा 24 24 के आसपास जाएगी और अगर आप फोर भाई फोर लोग है तो लगभग 25 के आसपास जाती है ठीक यह आपको उपर है आपको कौन से लेनी है यही था इसका नॉर्म से comparison है नहीं फोर्चुन और फोर्चुन और फोर्चुन आरहे बिग डैडि नाम रख सकूलेने हैं वह यहीं नहीं हो जाता है वह सही में बिग डैडी तो वह थोगद फोर्चुन कहीं ना हिए प्राइस अपने जिस्टिफाई नहीं करवाति है पचास लाख उप सौन 5 जा देने चाहिए न तो वह चीज है बाकी यहां पर आपको देड़ सारे फीचर में जाते हैं काम के जितने फीचर वह दिये फालतों के फीचर नहीं दिये कि उनका कोई यूजी नहीं है ठीक तो वह चीज है तो यहीं था इस कैसा लगा कमेंट में बताना और अगर यहां तक आपने वीडियो देखी है और आपको जो है ओनर्शिप अपनी गाड़ी का शेयर करना है तो सिंप्ली आप जो है वाइटेन मोल्श्री एड़ेट जीमेल डाट कॉम पर जाएए जो है वहां पर इमेल मुझे करिए अपनी डीटेल भेज दीजे कहां रहते हो गाड़ी कौन सी है अपना कॉंटेक्ट नबर ठीक और बस फिर आप से कॉंटेक्ट होगा ओनर्शिप होग तो तिल एंटेक्ट के रहें बाए ड्राइफ सेफ